कप्तान हैरी ब्रूक के नाबाद शतक की बदौलत इंग्लैंड की टीम तीसरे वनडे में ऑस्ट्रेलिया को हराने में कामयाब रही। पहले बल्लेबाजी करते हुए ऑस्ट्रेलिया ने 304 रनों का स्कोर बनाया। इसके जवाब में इंग्लैंड ने डीएलएस मेथड से 46 रनों से मैच जीत लिया। इंग्लैंड की इस जीत में कप्तान हैरी ब्रूक का अहम योगदान रहा। उन्होंने ऑस्ट्रेलिया की खतरनाक गेंदबाजी का सामना करते हुए शानदार शतक जड़ा, जिसके दम पर इंग्लैंड की टीम सीरीज में वापसी करने में सफल रही। उनके बल्ले से 113 रनों की नाबाद पारी निकली, जिसमें उन्होंने 13 चौके और दो शानदार छक्के जड़े। इस शतक के जड़ने के साथ ही ब्रूक का नाम इंग्लैंड के वनडे cricket के इतिहास में सुनहरे अक्षरों में दर्ज हो गया। वनडे में नौ साल के बाद कोई इंग्लिश कप्तान ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ शतक जड़ने में कामयाब हुआ है। अगर आपने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को Subscribe ज़रूर करें। इससे पहले साल 2015 में इयोन मोर्गन ने बतौर कप्तान सिडनी में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ शानदार शतक ठोका था। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे cricket के इतिहास में इंग्लैंड की ओर से पहला शतक डेविड गॉवर ने बतौर कप्तान साल 1985 में लॉर्ड्स में लगाया था। इसके बाद साल उन्नीस सौ सत्तानवे में माइकल एथर्टन ने ओवल में साल उन्नीस सौ सत्तानवे में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सैकड़ा जड़ा। इंग्लैंड की ओर से वनडे में तीसरा शतक बतौर कप्तान इयोन मोर्गन ने सिडनी में लगाया था और अब नौ साल बाद हैरी ब्रूक ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वनडे शतक जड़ने वाले महज चौथे इंग्लिश कप्तान बने हैं। गौरतलब है कि इंग्लैंड ने नियमित कप्तान जोस बटलर दाहिनी पिंडली की चोट के कारण वनडे सीरीज में नहीं खेल रहे हैं। ऐसे में बटलर की जगह हैरी ब्रूक टीम की कमान संभाल रहे हैं। वनडे सीरीज के पहले दो मैचों में इंग्लैंड को हार का सामना करना पड़ा था, लेकिन अब तीसरे मैच में इंग्लैंड की जीत ने सीरीज को रोमांचक बना दिया है। सीरीज का चौथा वनडे मैच लंदन के ऐतिहासिक लॉर्ड्स cricket ग्राउंड में खेला जाएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को Subscribe करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।